हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों से रिलेटेड सही, सटीक एवं संपूर्ण जानकारी आपको देते हैं। तो किसी भी प्रकार की दवा की जानकारी चाहिए तो एक बार हमारे इस चैनल को जरूर विजिट कीजिएगा। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही popular medicine Asthakind DX syrup के बारे में। जी हाँ, Asthakind का जो डीएक्स सिरप है एक ऐसी सिरप होती है जब आपको सूखी खांसी, जी हाँ ड्राई कफ होता है उसको दूर करेगा। साथ ही साथ जब सर्दी होता है, जुकाम हो जाता है, बंद नाक होता है, एलर्जी यानी कि आंख से पानी आना, छींक आना, नाक से पानी आना, मतलब इन सारी समस्याओं को दूर करने के लिए ये Asthakind का डीएक्स सिरप दिया जाता है। डॉक्टर की पहली पसंद होती है और इसका बहुत ही अच्छा असर देखने को मिल जाएगा। तो आज के वीडियो में बात करेंगे इस Asthakind Dx syrup के अंदर मेन कंटेंट कंपोजिशन, क्या क्या चीज मिली हुई होगी, इसका उपयोग कहां कहां देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस सिरप की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, Asthakind Dx syrup के अंदर अगर हम कंपोजिशन की बात कर लें डियर, तो क्या क्या चीज मिला होगा। फेनिलफ्रिन जो कि पाँच एम जी मिला होगा, डेक्स्ट्रोमेथार्फन जो कि पंद्रह एम जी, क्लोरफेनरामिन जो कि दो एम जी के अमाउंट में इस सिरप के अंदर मिला हुआ होगा। मैन्युफैक्चर की बात कर लें तो बहुत ही अच्छी कंपनी मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल लिमिटेड के द्वारा बनाई जाती है। रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं और 100 एम एल के सिरप के बॉटल की कीमत लगभग 90 से पंचानवे के आसपास आ जाती है। बात करेंगे यूजेस की। जी हाँ, Asthakind Dx syrup का उपयोग मेनली ड्राई कफ को दूर करने के लिए डॉक्टर देते हैं। साथ ही साथ कफ आता है आपको तो आपको एलर्जिक सिम्टम होता है, बंद नाक होता है, जकड़न होता है, सर्दी जुकाम हो जाता है, जैसे छींक आना, नाक बहना, आंख से पानी आना, इचिंग होना, स्वेलिंग हो जाना, नेजल कंजेशन में जकड़न हो जाना और स्टिफनेस हो जाना, बंद नाक हो जाना। तो इन सारी समस्याओं को दूर करेगा। ओवरऑल आपके कोल्ड और कफ को दूर करने की बहुत ही अच्छी सिरप ये मानी जाएगी। फिर बात करेंगे मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम करने का तरीका क्या है। देखिए, तीन अलग-अलग कंटेंट मिले हुए होते हैं, तीनों का अलग-अलग यहाँ पे रोल देखने को मिलेगा। सबसे पहले डेक्स्ट्रोमेथार्फेन की बात कर लें तो ये हमारा कफ सप्रेसेंट होता है, यानी कि जो हमारा ब्रेन में कफ सेंटर होता है उस पे जाके एक्ट करेगा और ऐसी मसल जो कफ को प्रोड्यूस करती है उनको इनहिबिट कर देगा, ब्लॉक कर देगा और आपका कफ आना बंद हो जाएगा। इस प्रकार से ये वर्क करेगा। फिर फेनिलफ्रिन की बात कर लें तो ये एक तरह से नेजल डीकंजेस्टेंट है, यानी कि जो आपका ब्लड वेसल स्वेल हो गया था, डायलेट हो गया था, जिससे नाक बंद हो गई थी, उसी ब्लड वेसल को ये कॉन्स्ट्रिक्ट कर देगा, जिससे जो नेजल कंजेस्टेंट वाली समस्या है उसको हमारा कम कर देगा और आपका नेजल पासेज को खोल देगा, ब्लड वेसल कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाएंगी तो आपका नाक भी खुल जाएगा।
फिर बात कर लेते हैं क्लोरी क्लोरफेनरामिन की। तो एक तरह से anti allergic anti histaminic category की ड्रग होती है, जो कि आपके एलर्जिक सिम्टम, बोले तो जो आपका छींक आ रहा है, आंख से पानी आना, नाक से पानी आना, नाक बहना, इन सारे एलर्जिक सिम्टम को यहाँ पे दूर करने के लिए क्लोरफेनरामिन रिस्पॉन्सिबल होगा। तो इस प्रकार से आपका डेक्स्ट्रोमेथार्फेन की बात कर लें, फेनिलफ्रेन की बात कर लें, क्लोरफेनरामिन अपना अपना रोल प्ले करेंगे और आपकी सूखी खांसी, एलर्जिक सिम्टम, बंद नाक, सारी समस्याओं को ठीक कर देंगे। फिर बात कर लेंगे डोज। सही डोज तो देखो आपको आपके डॉक्टर के हिसाब से रहेगा तो ज़्यादा सही है, क्योंकि वो आपकी कंडीशन के हिसाब से आपको डोज देते हैं। वैसे आपका एक से दो चम्मच दिन में दो से तीन बार आप ले सकते हो। इस्तेमाल करने से पहले बॉटल को अच्छे से सेक जरूर करें। फूड के साथ लेने पे या मेजरिंग कप के साथ ही लें, खुद बॉटल से न लें, क्योंकि ज़्यादा अगर चला जाएगा तो साइड इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। फिर बात करेंगे प्रिकॉशन, क्या सावधानियां बरतनी है। तो जितना भी डोज बताया जाए कभी भी खुद से ज़्यादा कंज्यूम ना करें, बच्चों की पहुंच से दूर रखें। इसको लेने के बाद ड्राइव करने की एबिलिटी इफेक्ट हो सकती है, ड्राउजीनेस कॉज हो सकता है, तो ड्राइविंग ना करें। साथ ही साथ सिरप के साथ अल्कोहल का कंजप्शन ना करें। अगर आप ग्लाउकोमा वाले पेशेंट हैं तो इंटरेक्शन हो सकता है, तो वहां पे भी आपको नहीं लेना है। फिर बात करेंगे डियर साइड इफेक्ट, क्या साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है? तो भैया नोजिया यानी कि जी मचला सकता है, ड्राई माउथ देखने को मिल सकता है, स्टोमक में पेन देखने को मिल सकता है, कब्ज यानी कि कॉन्स्टिपेशन की समस्या हो सकती है, विजन थोड़ा सा ब्लड यानी धुंधला हो सकता है और हेडेक की समस्या बन सकती है। तो ये सारी समस्याएं देखने को मिल सकती है, जो कि साइड इफेक्ट रेयर होता है, किसी को सूट नहीं किया या बहुत ज़्यादा ले लिए तब होगा। सो डियर स्टूडेंट, ये था आपका Asthakind Dx syrup, एक ऐसा सिरप जो कि सूखी खांसी, सर्दी जुकाम, बंद नाक, जकड़न, इन सारी समस्याओं को दूर करता है। बहुत ही अच्छा सिरप होता है, डॉक्टर की पहली पसंद मानी जाती है। इस सिरप की जानकारी आपको कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला सिरप किसके बारे में बताएं, उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा। इसी तरीके से आपको ढेर सारे tablet, capsule, ointment, gel, syrup, injection जिसकी भी जानकारी चाहिए चैनल को विजिट कीजिएगा, हर प्रकार की जानकारी आपको मिल जाएगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर, लाइक, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं अब किसी अगले वीडियो में किसी अगले मेडिसिन की information के साथ। तब तक के लिए thank you so much dear, all the very best.